हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिए बेल आइकन को भी दबाएँ, जिससे आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं मोमोज चटनी। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा स्पाइसी होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो हम एक बर्तन में पानी लिए हैं और हम पानी को गर्म होने देंगे और हम लाल मिर्च लिए हैं जिसे हम इस तरह से खोलकर और बीज हटा लेंगे और हम तीन टमाटर को इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिए हैं जिससे इसे स्किन निकालने में आसानी होगी। तो हम सारे टमाटर को डाल दे रहे हैं और हम ये सात आठ लाल मिर्च लिए हैं जिसमें हम सारे बीज निकाल लिए हैं जिससे ये थोड़ा कम स्पाइसी होगा और ज़्यादा अच्छा बनेगा। अगर आप तीखा थोड़ा कम खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें मिर्ची थोड़ा कम भी कर सकते हैं। तो हम इसे अच्छी तरह से उबाल लेंगे। तो हम इसे ढक देते हैं जिससे ये जल्दी उबलने लगेगा। तो हम इसे दो मिनट के लिए ढक कर उबाल लेंगे। तो देखिए अच्छी तरह से बॉईल होने लग गया है। देखिए ये बॉईल हो गया है और इसका स्किन भी थोड़ा अलग होने लग गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और अब हम इसे इस तरह से चम्मच के हेल्प से यूँ इसके स्किन को निकाल लेंगे। ये बहुत ही इजीली अलग हो जाता है। देखिए हमें बिल्कुल इस तरह से टमाटर को अलग कर लिए हैं। तो देखिए हम इस तरह से सारे टमाटर के स्किन को निकाल लिए हैं और मिर्ची को भी हम निकाल लिए हैं। और अब हम इसे एक मिक्सर जार में डाल दे रहे हैं और सारे लाल मिर्च को भी हम मिक्सर जार में डाल दे रहे हैं। और अब हम इसे एक स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। आप इसे अपने हाथों से ना छुएं क्योंकि मिर्ची बहुत तीखी होती है तो ये आपके हाथों में लग सकती है। तो अब हम एक पैन में दो चम्मच ऑयल लिए हैं और अब हम इसमें क्रश किया हुआ लहसुन और क्रश किया हुआ अदरक डालेंगे और इसे चलाते हुए लगभग एक से दो मिनट तक पका लेंगे। हमें इसे हल्का सौते करना है। तो देखिए हम मिर्ची और टमाटर के पेस्ट को पीस कर तैयार कर लिए थे। तो अब हम इसे इसमें डाल दिए हैं और इसे अब चलाते हुए हम पका लेंगे इसे लगभग तीन से चार मिनट तक। गैस का फ्लेम मीडियम रखें। तो देखिए अब ये उबल रहा है। तो अब हम इसमें एक चम्मच डार्क सोया सॉस डालेंगे और इसे चलाते हुए पका लेंगे। और अब हम इसमें एक चम्मच चीनी डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और एक चम्मच विनेगर डालेंगे। तो देखिए हम सारे चीज़ों को डाल दिए हैं और अब हम इसे चलाते हुए लगभग चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। हमें इसे हल्का गाढ़ा होने तक पकाना है। तो देखिए अब ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है। तो अब हमारी बहुत ही टेस्टी मोमोज की स्पाइसी चटनी तैयार है। इसे बनाना बहुत आसान है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। हम इसे पिछले वाले वीडियो में मोमो की रेसिपी भी शेयर किए हैं, तो आप Momos की रेसिपी देख सकते हैं, लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो देखिए हमारी Momos ki chutney तैयार है। हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है और कितना टेस्टी बना है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और स्पाइसी है और इसे बनाना बहुत आसान है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिए बेल आइकन को भी दबाएं जिससे आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले।